आज हमने बनाई है कुरकुरित मसाला चटपटी भिंडी। रिजल्ट देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मैंने आपको तोड़ के बताया है, एकदम कुरकुरित है और सॉफ्ट थोड़ी भी नहीं। जब हम बनाते ना घर पे भिंडी तो सॉफ्ट बन जाती या ऑयली ऑयली बन जाती। यहाँ पे बहुत ही आसान सा तरीका मैंने बताया है, उम्मीद करूँगी तरीका बहुत ही पसंद आएगा। शाम की छोटी मोटी भूख हो या कुछ टाइम पास के लिए एकदम परफेक्ट स्नैक है दोस्तों। चलो फिर हम ज़्यादा बातें करते नहीं, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने भिंडी लेनी तो यहाँ पर हमने ढाई सौ ग्राम भिंडी लेनी, इसे हमने दो पानी से धोकर कपड़े से पोंछ लिया है, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता ना इसलिए। ये जो भिंडी का हम लोग रेसिपी बनाए एकदम कुरकुरित खाने में एक नंबर लगती है दोस्तों। उम्मीद का तरीका आपको बहुत ही पसंद आएगा। अब इस पोर्शन को हमें इस तरह से निकाल लेना है, इसे भी इस तरीके से निकाल लेना है। अब यहाँ पे एक बड़ा वाला मैं बाउल ले लेती हूँ, इसे थोड़ा मैं साइड कर लेती हूँ और इस तरीके से बीच में से कट करना है। जितना पतली स्लाइस में आप इसे कट करोगे दोस्तों उतनी भिंडी हमारी कुरकुत लगेगी खाने में। पतली पतली स्लाइस करना, एकदम पतली पतली। फिर यदि मोटी साइज होगी तो भिंडी हमारी यानी कि कुरकुरित लगेगी नहीं, सॉफ्ट हो जाएगी। एक बार ये तरीके से बनाओगे ना दोस्तों, बच्चे बड़े इसे सभी पसंद करके खाएंगे, गारंटी के साथ मैं आपको बता रही हूँ। इस तरीके से भिंडी को कट करते जाना है, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन को हमें हटा देना है और इसे बीच में से और कट करेंगे और इसे इस तरीके से पतली पतली स्लाइस में सारी भिंडी को हमें कट कर लेना है। मैं आपको लेके बता देती हूँ इस तरीके से। पर सारी भिंडी को हमने अच्छी तरह से कट कर लिया। जितनी पतली पतली साइज में आप कट करोगे दोस्तों उतनी हमारी भिंडी खाने में कुरकुरित लगेगी। जिनकी भी सॉफ्ट होती है, कुरकुरित नहीं होती, इस तरीके से बनाएंगे ना एक नंबर बनेगी। अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच जितना चिल्ली फ्लेक्स। यदि आपके घर में चिल्ली फ्लेक्स ना हो तो कोई बात नहीं, आप इसकी वजह से मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। अब यहाँ पे डालेंगे जीरा पाउडर भुना हुआ आधा चम्मच डाल देना है। इसी के साथ ही हम डालेंगे दो पिंच हींग डाल देना है। हींग के साथ हम डालेंगे पाव चम्मच जितनी हल्दी। हल्दी के साथ ही हम डालेंगे चटपटा स्वाद आने के लिए यहाँ पे डालेंगे पाव चम्मच जितना चाट मसाला। चाट मसाला डालने से इसका जो स्वाद एक नंबर लगता है, इसलिए यहाँ पे मैंने चाट मसाला यूज़ किया है। अब यहाँ पे डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार, देख सकते हो। अब इसी के साथ ही हमें डाल देना है कटा हुआ ढेर सारा धनिया। अब इन्हें अच्छी तरह से हाथों से पहले मिक्स कर लेनी है, जो भी हमने मसाले डाले थे भिंडी के साथ चिपक जाएंगे। रेसिपी कैसी लगती है दोस्तों तो हमें बताना है। अब इसे अच्छी तरह से हमें पहले मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया, सारे मसाले भिंडी में लग चुके हैं। अब यहाँ पे डालेंगे दो छोटे चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर ही डालना है दोस्तों, इससे क्या होता है, इसका क्रंची स्वाद यानी क्रिस्पी स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो दो चम्मच छोटे वाले डालना है, ये वाला मैंने चम्मच यूज़ किया है। कॉर्नफ्लावर डाल देना है। यदि घर में कॉर्नफ्लावर ना हो तो कोई बात नहीं, आप इसकी वजह मैदा भी डाल सकते हो, पर ज़्यादा करके इसका रिजल्ट ना कॉर्नफ्लावर से बहुत ही अच्छा आता है। अब यहाँ पे डाल देते हैं तीन चम्मच जितना बेसन का आटा, दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और तीन चम्मच बेसन का आटा, एकदम परफेक्ट प्रमाण है इसका, ढाई सौ ग्राम इसमें भिंडी में। अब यहाँ पे डाल देते हैं आधा नींबू का रस डाल देती हूँ।
अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया। आप देख सकते हो इस तरीके से इसकी कोटिंग लगनी चाहिए, तभी भिंडी खाने में कुरकुरित लगती है। इस तरीके से कोटिंग नहीं लगेगी तो भिंडी हमारी सॉफ्ट हो जाती। पानी का यूज़ नहीं करना है। अभी आपको लगा ये मसाला तो बाकी का बच गया, इसका क्या करना है, इसका मैं आपको बताऊंगी दोस्तों। इसे सब्जी में यूज़ करना है। अब इस तरीके से छन्नी ले लेना है, इसमें जो भी मसाला होगा हमें वो निकाल लेना है। इस तरीके से देख सकते हो जो भी एक्स्ट्रा मसाला ना इसे निकाल लेना है थोड़ा भी, क्योंकि हमारा जो हम इस तरीके से करने से क्या होता है तेल हमारा थोड़ा भी ख़राब होगा नहीं, कुछ भी नहीं। अब इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। देख सकते हो थोड़ा भी मसाला इसमें लगा नहीं, कुछ भी नहीं। प्लेट में निकाल के मैं आपको बता देती हूँ और इसका बता देती हूँ मसाला इसमें चिपक जाएगा, कोई बात नहीं। इस तरीके से हमने छन्नी से छान लेना है, जो भी मसाला है उसे हमें निकाल लेना है, नहीं तो फिर इस तरीके से नहीं करने से तेल हमारा तो ख़राब हो जाएगा। देख सकते हो एकदम परफेक्ट। मेरे घर में तो इस तरीके से बनाई जाती है, एकदम परफेक्ट बनती है। टीवी के सामने बैठ जाते हैं बच्चे लोग और खाते हैं टाइम पास के लिए, है ना। अभी ये इतना मसाला बच गया, इसे हमें क्या करेंगे सब्जी में या किस में भी यूज़ कर लेते हैं। तो अभी एक जगह ऑयल गर्म हो चुका है, अभी इसे मैं फ्राई कर लेती हूँ। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। हाँ दोस्तों, भिंडी फ्राई करते हुए एकदम गर्मा गर्म ऑयल चाहिए, ठंडा ऑयल बिल्कुल भी नहीं चाहिए। मैं आपको बातों बातों में बोलना ही भूल गई, यहाँ पे हमने पानी का यानी गीला हाथ नहीं लगाना है, जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही करना है। देख सकते हो तभी भिंडी हमारी कुरकुरी लगेगी खाने में। ऑयल गर्म हो चुका है, अभी यहाँ पे भिंडी ले लेते हैं और इसे इसमें डाल देना है। एकदम गर्मा गर्म तेल में चाहिए। देख सकते हो आवाज़ आ रही फटफट, इससे समझ में आता है कि भिंडी हमारी एकदम परफेक्ट। जैसे मैंने भिंडी डाल दी, इसे तुरंत टच करेंगे, देख सकते एकदम कुरकुरित है। अब इसे जब तक फ्राई करेंगे जब तक इसकी बबल कम ना हो जाए। बबल्स कम होने के बाद ही हमें समझ में आता है कि भिंडी हमारी परफेक्ट फ्राई हो रही है। यदि बबल्स है तो इससे समझ में आता है कि हमारी भिंडी अंदर से सॉफ्ट है। तो इस बात का ध्यान देना है, फ्राई करते समय गैस की फ्लेम फास्ट चाहिए और ऑयल एकदम गर्मा गर्म चाहिए, तभी भिंडी एकदम बाहर की जैसी कुरकुरित लगे। जब होटलों में शादियों में जाते हैं तो कितनी बढ़िया लगती है, वैसे ही मैं रिजल्ट देने वाली हूँ। यम्मी यम्मी। और इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे और अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। बबल्स कम होने के बाद ही निकालना है। मैं आपको बार बार इसलिए बताती हूँ, जब इस घर रेसिपी आप घर पे जो ट्राई करोगे ना तो आपकी रेसिपी भी एकदम सौ टका गारंटी के साथ परफेक्ट ही बननी चाहिए। अब इसे और अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो पहले से कितनी कम बबल्स है, थोड़ी बबल्स है एकदम, तो भी इसे अच्छी तरह से चला लेते हैं। एकदम बढ़िया सी हमारी कुरकुरित भिंडी बनकर तैयार हो गई दोस्तों। आप देख सकते हो इतनी परफेक्ट, कलर भी हल्का सा इसका चेंज हो चुका है। अभी मैं आपको लेके बता देती हूँ, देख सकते हो, वाह यम्मी यम्मी यम्मी। अभी आपको लग रहा है ये तेल तो इतना ख़राब हो गया, नहीं दोस्तों, जैसे हमारा तेल ठंडा हो जाएगा, जो भी इसमें मैदा है, सॉरी कॉर्नफ्लावर, इसमें तले पे चिपक जाएगा, ऊपर ऊपर तेल रह जाएगा। तो आप देख लेना है, आप देख सकते हो इस तरीके से बाकी की भिंडी भी फ्राई कर लेते हैं, सेम टू सेम कुरकुरी बनकर तैयार हो गई हमारी कुरकुरित भिंडी। रिजल्ट आपके सामने, जैसे होटलों में रेस्टोरेंट में जाते हैं ना, वैसे ही मैंने रिजल्ट दिया। और यहाँ पे एक भी पानी का बूंद का मैंने यूज़ नहीं किया। एक बार आप मेरे तरीके से बनाओगे ना, खाते ही रह जाओगे। अब इसका रिजल्ट मैं बता देती हूँ आपको तोड़ के, आप देख सकते हो कितनी बढ़िया है। ऑयल थोड़ा यानी थोड़ा भी नहीं है, अभी तोड़ के बता रहे हैं, आवाज़ देख लेना है, एकदम कुरकुरा है।
एकदम चूरा चूरा हमने करके रख दिया है, देख सकते हो। नहीं तो जब हम भिंडी फ्राई करते तो एकदम सॉफ्ट हो जाती, पर एक बार ये खाओगे ना खाते ही रह जाओगे।